Hi friends, कैसे हैं आप सब? मैं हूं सोनम और ये वीडियो मैं अपने मॉम पे शूट कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ब्लीच करना बहुत ही आसान है, बट छोटी छोटी चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है। ब्लीच करने से आपकी जो फेशियल हेयर होते हैं वो भी ब्राउन हो जाते हैं और आपको इंस्टेंट ग्लो मिलता है। और फ्रेंड्स, ये करना बहुत ही आसान है, बट कुछ बातों का आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। कोई सा भी ब्लीच करें फ्रेंड्स, बस उसे कितना यूज़ करना है, उसका जो पाउडर है, एक्टिवेटर पाउडर है, वो कितना यूज़ करना है, ये बहुत ही ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो इतना ये आपके पूरे फेस और नेक पे आ जाएगा। तो इतना क्रीम लिया है मैंने और उसमें मैं ये थोड़ा सा पाउडर यूज़ करूँगी, क्योंकि अगर ये पाउडर आप ज़्यादा एक्टिवेटर यूज़ कर लेते हो तो आपकी स्किन जल जाएगी, आ, काली पड़ सकती है, आपको प्रॉब्लम हो सकती है, आपकी स्किन डैमेज हो सकती है। तो ये आ, कम ही यूज़ करें। ये आप देख सकते हैं उसके ऊपर का छोटा सा ढक्कन है, उसमें मैंने आ, बिल्कुल ही इतना सा लिया है, तो इतना यूज़ कर ले फ्रेंड्स। और अगर आपकी बहुत ज़्यादा डार्क हेयर है और ब्राउन जल्दी नहीं होते तो थोड़ा सा और पाउडर आप यूज़ कर सकते हो, वो भी बहुत ही थोड़ा सा। ये अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है और अपने पूरे स्किन पे से पहले से मिला लेना फ्रेंड्स, प्रॉपरली अच्छे से मिक्स कर लेना, उसके बाद अपने स्किन पे अप्लाई करना है। और हाँ, एक बात और ज़रूर आप ध्यान रखें कि इसे आप किसी भी इस तरह के प्लास्टिक के या कांच के बर्तन में ही यूज़ करें, किसी भी तरह के स्टील या और कोई बर्तन है उसमें यूज़ ना करें। ये जो है आपके स्किन के लिए उतना अच्छा नहीं रहता, क्योंकि इसके केमिकल रिएक्शंस होते हैं कुछ। तो आप इसे कुछ कांच के बर्तन में या प्लास्टिक के बर्तन में ही यूज़ करना और इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना। ब्लीच लगाने से पहले अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लेना फ्रेंड्स, क्योंकि उस पर किसी भी तरह की क्रीम या कुछ भी अप्लाई नहीं होना चाहिए। और ब्लीच करने के बाद धूप में बाहर जाने से बचें, कोशिश करें ना जाएं, या इसे शाम के टाइम में कर लो अपने फ्रेंड्स, अपने स्किन पे। और पैच टेस्ट बहुत ही ज़रूरी है, इससे आपके स्किन के लिए ये रिएक्शन कर रहा है यानी किसी तरह की प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, ये आपको पता चल जाएगा। और हाँ, थोड़ी जलन होना ये आम बात है, इससे घबराए ना ब्लीच करते टाइम, ये थोड़ा सा होता है। और अपने आंखों के आसपास इसे ना लगने दें, इसे किसी भी तरीके से अपने अंदर नहीं जाने देना है, जैसे कि मुंह के आसपास भी थोड़ा सा होठों पे ना लगाएं, आंखों पे, आंखों के आसपास ना लगाएं, आईब्रोज कलर ना करें या इस तरह से आंखों के आसपास यूज ना करें, ये हार्मफुल होगा, उससे आपको नुकसान हो सकता है। तो इस तरह से जैसे मैंने वीडियो में अप्लाई करा है, आप उस तरह से अपने पूरे चेहरे पर अप्लाई कर लें और इसे 15 से 20 मिनट तक आप अपने स्किन पे रख सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा अगर आप, आपके हेयर जल्दी काफी कड़े बाल हैं और बहुत ज्यादा हेयर है और जल्दी वो ब्राउन नहीं होते, तो आप इसे 20 से 20 मिनट रख लो फ्रेंड्स, वो अच्छा होगा। इससे ज्यादा कोशिश करें कि ना रखें। अच्छे से इसे पानी से वॉश करने के बाद आप कोई भी एलोवेरा जेल से आप अपने चेहरे पे 10 से 15 मिनट के लिए इस तरह से हल्के हाथों से मसाज कर ले।
ये बहुत ही ज़रूरी होता है, जब भी ब्लीच करें मसाज करना ना भूलें, नहीं तो आपकी स्किन काफ़ी डैमेज होती है ड्राई होने की वजह से। तो आप ज़रूर कर लेना, इससे स्किन आपकी इंस्टेंट ग्लोइंग हो जाएगी और आपको ब्लीच का भी इफेक्ट अच्छा मिलेगा और आपको किसी तरह से स्किन को भी आपके नुकसान नहीं होगा। मैं काफ़ी टाइम से ब्लीच करती हूँ और मुझे किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम अब तक नहीं हुई है। आपके कोई सवाल है तो वो आप मुझे पूछ सकते हैं, कमेंट कर लेना फ्रेंड्स, या आप मुझे इंस्टाग्राम पे ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलती हूँ। Bye bye.